ओम गणपतये नमः, ओम गणेशाय नमः। दोस्तों, हम लाल किताब की सीरीज पे चल रहे हैं, ये सेकंड वीडियो है। अभी इन अगले वीडियोस के अंदर हम कवर करेंगे लाल किताब वैदिक astrology के साथ डिफरेंट कैसे है। वो चीजें मैं कवर करूंगा जो वैदिक astrology से डिफरेंट है। लाल किताब की स्पेशल टर्मिनोलॉजी है जो कि वैदिक astrology में यूज नहीं होती है। जहां पे जरूरत होगी मैं वैदिक को कवर करूंगा, मगर अभी जो हमारा फोकस रहेगा लाल किताब के साथ जो स्पेशल इसके अंदर है जो कि वैदिक में नहीं है। मैंने आपको बताया कि लाल किताब के अंदर हम सिर्फ मेष राशि को लगन में लेकर चलते हैं। तो अगर लगन में फर्स्ट मेष राशि आती है तो उसी सीक्वेंस में 1 से 12 राशियां सभी घरों के अंदर आती हैं। तो ये जो घर, ये नंबर है, घर के नंबर और ये राशि नंबर सेम हो गए हैं लाल किताब के अनुसार। इसके अंदर हम लाल किताब के घरों और उनके इंपॉर्टेंस के ऊपर फोकस रखेंगे। उच्च और नीच ग्रहों का जो पता है वो हमें घरों के माध्यम से चलेगा। तो इसके अंदर सबसे पहले हम जानते हैं परमानेंट हाउसेस क्या होते हैं। हर प्लेनेट को कोई परमानेंट हाउस दिया गया है, उसके अनुसार उसके जो घर की सिग्निफिकेशन आती है। लाल किताब के अनुसार सूर्य पहले घर का स्वामी है, चंद्रमा चौथे घर का स्वामी है, मंगल तीसरे और आठवें घर का स्वामी है। इसके अलावा इसको फर्स्ट हाउस का भी लॉर्डशिप दिया गया है, मगर मेन लॉर्डशिप सूर्य का रहता है फर्स्ट हाउस का। सो मंगल चौथे घर का, मार्स तीसरे और आठवें घर का, बुध ग्रह सातवें घर का। ये इंटरेस्टिंग है। जुपिटर जो है वो सेकंड, फिफ्थ, नाइन्थ और 12th, यानी कि सेकंड पैसे का घर, फिफ्थ बच्चों का घर, एजुकेशन का घर, नाइन्थ लक का घर और 12th spiritualism का घर बृहस्पति को दे रखा है। वीनस को भी सातवें घर का लॉर्डशिप दिया गया है। सो सेवेंथ हाउस के लॉर्डशिप में वीनस और मरकरी ये दो प्लेनेट उसके लॉर्ड हैं। सैटर्न के पास लॉर्डशिप है 8th house की और 10th house की। सो अब याद करें मंगल के पास भी 8th house की लॉर्डशिप थी। सो मंगल और शनि ये दोनों आठवें घर के स्वामी बनते हैं। इसके अलावा शनि 10th house का लॉर्ड है, राहु 12th house का लॉर्ड है और केतु 6th house का लॉर्ड है। इसके आगे बात करेंगे अगले वीडियो में। आपका दिन शुभ रहे। ओम गणपतये नमः।